हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में जिस तरीके से चुनाव नतीजे आए हैं उसको लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने तीनों राज्यों में EVM से खेला करके चुनाव जीत लिया है और इसीलिए अब चुनाव को रद्द करने की मांग हो रही है। साथ ही साथ कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्रियों के शपथ ग्रहण को रोक दिया जाए क्योंकि बहुत बड़ा घोटाला EVM में हो गया है। दोस्तों, इस समय इस समय ये तीनों राज्यों का जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुका है। सुप्रीम कोर्ट में ये मामला पहुंच चुका है। अब सुप्रीम कोर्ट से लगातार गुहार लगाई जा रही है डीवाई चंद्रचूड़ से कि इस मामले को देखा जाए, इसमें त्वरित फैसला लिया जाए। ये देखिए दोस्तों, एक बड़ी खबर, दिग्विजय सिंह ने हार का ठीकरा EVM पर फोड़ दिया है। चुनाव आयोग सुप्रीम कोर्ट से लोकतंत्र बचाने की गुहार लगाई जा रही है। साथ ही साथ दोस्तों आपको बताऊंगा कि प्रशांत भूषण जी जब सुप्रीम कोर्ट गए इस मामले को लेकर तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, इस मुद्दे पर किस तरीके से बहस हुई, क्योंकि अब बहुत ही मजबूती के साथ EVM के मुद्दे पर लड़ाई तेज हो चुकी है। अब मामला सड़क से लेकर सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुका है। तो दोस्तों, आखिर ऐसा हो क्यों रहा है? सबसे पहले तो पूरे मामले को आप समझ लीजिए। देखिए, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी को प्रचंड बहुमत मिला और इसी को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। साथ ही साथ कई सारे सबूत भी दिए गए हैं। दिग्विजय सिंह ने कई सारे सबूत भी सौंपे हैं। न सिर्फ चुनाव आयोग पर मिली भगत का आरोप लगाया जा रहा है, बल्कि कहा जा रहा है कि चुनाव आयोग ने ही कहीं ना कहीं कुछ सेटिंग कर दी है। ये गंभीर आरोप अब चुनाव आयोग पर लग रहा है। साथ ही साथ सत्ताधारी पार्टी के होश उड़ चुके हैं, क्योंकि सत्ताधारी पार्टी के लोग शपथ ग्रहण की तैयारी कर रहे हैं, लगातार मीटिंग हो रही है, लेकिन EVM का मुद्दा जिस तरीके से उठाया गया है उसने कहीं ना कहीं बीजेपी की जो नींद है वो हराम कर दी है। दोस्तों, दो महत्वपूर्ण सबूत दिग्विजय जी के द्वारा सौंपे गए हैं। पहला ये कि बैलेट में कांग्रेस पार्टी जीती है, जबकि भारतीय जनता पार्टी EVM में जीती है, और ये आंकड़े 230 विधानसभा सीटों के पेश किए गए हैं। दिग्विजय जी के द्वारा कहा गया है कि बैलेट में जहां-जहां बैलेट से वोटिंग हुई है वहां पर कांग्रेस पार्टी जीती है, लेकिन EVM में भारतीय जनता पार्टी जीती है, और यहीं पर मामला शक के घेरे में आ चुका है। इसीलिए सत्ताधारी पार्टी बैलेट से भाग रही है, वो अभी भी EVM से चिपकी हुई है कहा जा रहा है। दोस्तों, एक और बड़ा सबूत दिग्विजय जी के द्वारा दिया गया है, वो ये दोस्तों, उन्होंने याद करिए एक पोस्ट किया था जिसमें यह दावा किया गया था कि 1 दिसंबर को ही बीजेपी ने यह डिक्लेयर कर दिया था कि उसे कितनी सीटें मिलेंगी मध्य प्रदेश में। साथ ही साथ फेसबुक पर एक पोस्ट भी तेजी से वायरल हुआ था जिसको लेकर ट्वीट किया था दिग्विजय जी ने और कहा था कि ये जो फेसबुक पोस्ट है वो 1 दिसंबर का है, जहां पर बीजेपी को तिरानवे हजार वोट मिलने की संभावना जताई जा रही थी और कांग्रेस पार्टी को तिहत्तर हजार वोट मिलने की बात कही गई थी 1 दिसंबर को। नतीजे आए थे 3 दिसंबर को। 3 दिसंबर को 4 राज्यों के नतीजे आए थे और 4 दिसंबर को आए थे मिजोरम के नतीजे। लेकिन दोस्तों, 3 राज्यों के नतीजे अब शक के घेरे में है, क्योंकि एग्जिट पोल में भी भारतीय जनता पार्टी हार रही थी, लेकिन अब EVM से खेला करके उस पर आरोप लग रहा है कि वो यहां पर जीत गई है। ये मोदी मैजिक नहीं था, ये EVM का मैजिक था। तो दोस्तों, ये जो पोस्ट था, कहा जा रहा है कि 1 दिसंबर को किया गया था और इसमें दावा किया गया था कि भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, इतने वोट से जीतेगी। और आपको जानकर हैरानी होगी, जब नतीजे 3 दिसंबर को आए तो ऐसा ही हुआ। यहां पर भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार ही जीता था। तो कितना बड़ा सबूत है ये? क्या इससे बड़ा सबूत और कुछ सुप्रीम कोर्ट चुनाव आयोग को चाहिए? दोस्तों, आपको यहां पर एक अपडेट और देना चाहूंगा, उसके बाद हम उस मुद्दे पर जाएंगे कि सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ। दोस्तों, इस समय की बड़ी खबर यह भी है कि 25,000 शिकायतें निर्वाचन आयोग के पोर्टल पर पहुंच चुकी हैं। कई सारी शिकायतें, हजारों शिकायतें इस समय लंबित पड़ी हुई हैं, लेकिन चुनाव आयोग ने उन शिकायतों पर कोई ध्यान नहीं दिया। मैं बार-बार कह रहा हूं कि चुनाव आयोग अभी गहरी नींद में है, उसे क्यों जगाया जा रहा है, उसे सोने दिया जाए। दोस्तों, चुनाव आयोग EVM को लेकर चुप है। चुनाव आयोग चाहता है कि देश में EVM ही रहे, क्योंकि EVM से उसका जो काम है आसान हो जाता है। EVM से चुनाव आयोग का जो काम है वो काफ़ी सहज हो जाता है, सरल हो जाता है, उसे कम काम करना पड़ता है, उसे आराम की खाने की आदत पड़ गई है। इसीलिए वो चाहता है कि चुनाव EVM से ही हो, उसके कर्मचारी अधिकारी ज़्यादा मेहनत ना करें, इसीलिए वो बैलेट के खिलाफ है, EVM के समर्थन में खड़ा हुआ है। जब भी मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचता है तो चुनाव आयोग अपने हजारों पेज की रिपोर्ट तैयार करता है और जाकर वहां पर EVM के खिलाफ डिफेंड करता है। ऐसा ही हुआ है सुप्रीम कोर्ट में। याद करिए, जब ADR की याचिका लगाई गई थी तो सुप्रीम कोर्ट में किस तरीके से चुनाव आयोग के द्वारा दलीलें दी गई थी। चुनाव आयोग ने कहा था कि EVM से चुनाव निष्पक्ष तरीके से हो रहा है, स्वतंत्र तरीके से हो रहा है, जल्दी से नतीजे आते हैं। तमाम तरह के दावे किए गए थे, डिफेंड किया गया था। दोस्तों, ADR की याचिका पर सुनवाई अभी तक नहीं हुई है। इस बीच प्रशांत भूषण फिर से सुप्रीम कोर्ट पहुंचे, तो क्या हुआ वो जान लीजिए। यहां पर जैसे ही prashant bhushan supreme court पहुंचे तो उन्हें कहा गया कि प्रशांत जी ये बताइए, ये जो मुद्दा है कितनी बार उठाया जाएगा? EVM-VVPAT वाली याचिका पर सुप्रीम कोर्ट की यहां पर दो टूक सामने आई है। अब सुप्रीम कोर्ट भी परेशान हो गया ऐसा लग रहा है। सुप्रीम कोर्ट को इस मामले पर गंभीर होना चाहिए, इस मामले पर सीरियस तरीके से सुनवाई करना चाहिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट यहां पर उल्टे ही सवाल कर चुका है। दोस्तों आपको बता दूं कि यहां पर EVM को लेकर सात से आठ मामले हर हफ्ते डाले जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में, और कल भी सुप्रीम कोर्ट के कई वकील EVM धांधली के मसले पर सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं। इस समय सुप्रीम कोर्ट में याचिकाओं का अंबार है। ऐसी याचिका जिसमें कहा जा रहा है कि EVM को अब बैन कर देना चाहिए, EVM लोकतंत्र के लिए खतरा है, बैलेट पेपर अब आ जाना चाहिए। इसी को लेकर दोस्तों लड़ाई तेज हो चुकी है, सड़क पर आंदोलन हो रहा है, सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई जा रही है, सुप्रीम कोर्ट में EVM के खिलाफ भी लड़ाई तेज हो चुकी है। दोस्तों प्रशांत भूषण ने क्या जवाब दिया है वो जान लीजिए। प्रशांत भूषण ने कहा है कि तत्काल आवश्यकता है, चुनाव नजदीक आ रहे हैं, विधानसभा चुनाव तो चला गया, अब चुनाव नजदीक आ रहे हैं, लोकसभा के चुनाव छह से सात महीने बचे हैं और चूंकि चुनाव नजदीक आ रहे हैं इसलिए इसकी तत्काल आवश्यकता है। प्रशांत भूषण ने कहा कि EVM से लोकतंत्र को खतरा है और जब से, जब तक EVM से चुनाव होता रहेगा ऐसे ही लोग EVM पर सवाल खड़े करते रहेंगे, इसलिए जरूरी है कि EVM को अब खत्म कर देना चाहिए, अब हमारे देश में बैलेट की बहाली हो जाना चाहिए। ये प्रशांत भूषण ने सुप्रीम कोर्ट में दलील दी है। और दोस्तों मुझे लगता है कि ये बहुत बड़ी दलील है, ये सिर्फ प्रशांत भूषण की आवाज़ नहीं है, देश के करोड़ों लोगों की एक ही आवाज़ है कि भाई EVM को क्यों ढोया जा रहा है। EVM तो कई देशों में बैन हो चुकी है, जापान से लेकर अमेरिका तक EVM बैन हो चुकी है। तो भारत जब विकसित देश बनने की कगार पर पहुंच रहा है, जैसा कि दावा किया जा रहा है प्रधान सेवक के द्वारा, तो यहां पर EVM से चुनाव क्यों हो रहा है? दोस्तों EVM चिप वाली मशीन है और कोई भी चिप वाली मशीन को हैक किया जा सकता है। यहीं से बैठे-बैठे चंद्रयान की निगरानी हो सकती है, उसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो कुछ दूरी पर बैठकर क्या EVM को कंट्रोल नहीं किया जा सकता? ये बहुत बड़ा सवाल है दोस्तों, क्योंकि है तो एक मशीन ही और कोई भी मशीन में इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं। यही बात लगातार विपक्ष के लोग कह रहे हैं। मायावती जी, ममता बनर्जी जी, उद्धव ठाकरे जी, दिग्विजय सिंह, कमलनाथ जैसे अखिलेश यादव, किन किन नेताओं का नाम लूं, पूरा विपक्ष इस समय लामबंद हो चुका है, EVM के खिलाफ हो चुका है। अब जरूरी है कि राहुल गांधी भी सड़क पर EVM के खिलाफ उतरें। दोस्तों सिर्फ दिग्विजय जैसे नेताओं के बोलने से ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। मुझे लगता है कि अब बड़े-बड़े जो सुप्रीमो हैं वो सड़क पर EVM के खिलाफ आंदोलन करें, एकजुट आंदोलन करें, क्योंकि सड़क पर लड़ाई जब तेज होगी तो जाहिर तौर पर सुप्रीम कोर्ट पर भी एक दबाव पड़ेगा, क्योंकि ADR की याचिका अभी लंबित है, एक और याचिका डाली गई, एक और याचिका गई और सुप्रीम कोर्ट कह रहा है भाई ये मामला कितनी बार उठाया जाएगा। तो डीवाई चंद्रचूड़ साहब को भी मैं कहूंगा, डीवाई चंद्रचूड़ साहब इस पे फैसला ले लीजिए, क्योंकि ये अब सबके गले का फांस बनता जा रहा है। खासतौर से भारतीय जनता पार्टी के गले का फांस EVM बन चुकी है और EVM से बुरी तरीके से बौखलाई हुई है भारतीय जनता पार्टी। भारतीय जनता पार्टी के दुखती रग पर लोगों ने हाथ रख दिया है। अब जरूरी है कि इस पर फुल एंड फाइनल फैसला सीजेआई साहब ले लें, तब जाकर हमारे देश में लोकतंत्र की बहाली हो पाएगी। दोस्तों, जिस तरीके से EVM को सड़क से सुप्रीम कोर्ट तक उठाया जा रहा है, संसद तक उठाया जा रहा है, आपको क्या लगता है क्या EVM पर अब प्रतिबंध लग जाना चाहिए? इस पर आपकी क्या राय है? क्या बैलेट की बहाली हमारे देश में अब हो जाना चाहिए? अपनी प्रतिक्रिया आप लोग जरूर दीजिए। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, सहयोग करिए, वीडियो को जन जन तक पहुंचाइए जिससे देश की जनता जागरूक हो। जय भारत, जय संविधान। शुक्रिया।